नमस्कार नीज़ फोर नेशन देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ धीरत सिंग्ग जैदियू के राष्टी एक कारे पड़िशत में पिछले दिनों एक प्रस्ताव पास किया गया था जिसमें कहा गया था कि पिछले दिनों अजमेर शड़ी पहुंचे थे जहां पर उन्होंने दूआ मांगी थी कि सिम नितिश कुमार अब पिएम मटेरियल हैं और पिएम पड की जो दावेदारी हैं उनको निभानी चाहिए इसके बाद लोगों की और से जब सवाल पूछा गया तब जमा खान कहता ह है कि P.M.C.M नितिश कुमार में काबिलियत है पि-म बनने की जब इसको लेकर आज जेद्यू संससद्य पूड के राष्टिय अध्यक्ट उपेंद्र कुशा गया तो उन्होंने बदाया कि नितिश कुमार में वह सारी काबिलियत है पि-म बनने के लिए लेकिन 2024 तक के लिए PM पद के लिए कोई भी वेकेंसी नहीं बता दे कि सबसे पहले PM माटेरियल की जो राग है वो उपंदर कुश्वहा की और सही छेड़ा गया था उसके बाद आज का बयान कहीं न कहीं एक तरीके से पलटने वाला बता जा रहा क्या कुछ कह रहा है जद्यू के संसद्य बोट के राष्टी अधियक चुपंदर को सब्सक्राइब छोड़ जाते हैं आपको उनके वीडियो के साथ ते उस ब्यान के बाद पार्टी की राष्टिये परिशत की बैठक में पार्टी को जो कहना था पार्टी ने कह दिया है लेकिनों चाहे मेरे कहने का या हमारी पार्टी में और कोई नेता बोल रहे हो कहने का यह अर्थ नहीं है कि हम लोग कोई पार्टी की वर से उमिद्वारी अभी जता रहे हैं कोई उमिद्वारी का क्लेम कर रहे हैं ऐसा नहीं है उसको उस अर्थ में नहीं लेना चाहिए सबसे बड़ी राष्टिय परिशब उस राष्टिय परिशब की बैठक में जो प्रस्ताव पारित हुआ उस प्रस्ताव पारित होने जैसा नहीं था हाँ कॉंसिल में यह बाद जरूर कही गई थी एक स्वर से लेकिन फिर हम दोड़ाएंगे कि उसका यह अर्थ नहीं था कि आज तारिक में कोई कंडिडेचर प्रधान मंत्री के लिए हम लोग डेकलेर कर रहे हो उसका दावा कर रहे हो ऐसा नहीं था तो सब्सक्राइब कर दोड़ान मंत्री को ही जड़ियों मानती है कि प्रधान मंत्री नरेदर मोदी जी है कि पिल्कुल क्लियर है इसमें कहां कोई इफवर्ट है कि यूपी चुनाव पर बार बार या बात कहीं जा चुकी है उत्तर प्रदेश का चुनाव निश्चित रूप से हम लोग लरेंगे कितनी सीट उपर लरेंगे अभियात तय नहीं है सेलेक्टर सीटो पर लरेंगे बाद में बताएंगे जब हम तै करेंगे आंतिम रुप से कितनी संख्या होगी हमाइनल करेंग अलग से भी लड़ेंगे चुनाव लेकिन पक्का है कि चुनाव लड़ेंगे ते यस्वी आदव के इन वियानों का कोई मतलब नहीं ते यस्वी आदव पहले अपना कोट का जरी देखे उसके बाद इस तरह की चीजों पर किपने करें